This ain't over. You know that.
तो चलिए फ्रेंड्स, कैसे हैं? और मैं आज आपके लिए हमेशा की तरह एक वीडियो और लेकर के आया हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स, मैं आज आपको बता दूँ, ये रेडमी का फाइव ए सेट है, जो कि इसकी थोड़ी पावर की नहीं है, बट ये रेडमी का एक फाइव ए सेट है जो ये लो टेम्परेचर पे बंद हो रहा है। दस सेकंड के अंदर ये बंद हो जाता है फ्रेंड। तो ये प्रॉपरली हम आपको प्रैक्टिकल अभी करके दिखाएंगे, इसका सारा सोल्यूशन यहाँ पे आप आपको दिखाने वाले हैं फ्रेंड। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो मैं फ़ोन को पहले ऑन कर लेता हूँ फ्रेंड्स, और आपको फटाक से करके ये दिखाता हूँ कि ये फ़ोन जो हमारा प्रॉब्लम था, ये हमारा प्रॉब्लम है कि नहीं है एक्चुअल में। तो ये फ़ोन हमने ऑन कर दिया है। अभी जैसे ऑन हो जाएगा फ्रेंड, तो ये दस सेकंड के अंदर लो टेम्परेचर मैसेज करके बंद हो जाएगा। तो इसका सोल्यूशन हम देने वाले हैं फ्रेंड, तो लास्ट तक आप वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं ये हमारा इसका सोल्यूशन हम क्या क्या कर सकते हैं। सारी चीज़ें हम यहाँ पे आपको प्रैक्टिकली तौर से करके दिखाने वाले हैं। तो ये बस स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट होने के बाद फ्रेंड्स ये दस सेकंड में ऑटो ऑफ हो जाएगा। तो इसका सोल्यूशन क्या क्या हम कर सकते हैं वो हम सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस यहाँ पे हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। ये थोड़ा सा बूट करने में टाइम लग रहा है। जैसे ही बूट हो जाएगा, जैसे ही ऑन हो जाएगा, हम आपको फटाक से इसको करके दिखाने वाले हैं फ्रेंड्स। तो सारा चीज़, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करें। तो ये देख सकते हैं फ़ोन हमारा प्रॉपरली ऑन हो चुका है। अभी आप देखेंगे एक मैसेज आएगा और ये फ़ोन हमारा प्रॉपरली ऑफ हो जाएगा। तो इसका सोल्यूशन हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। इसमें भी निन्यानवे परसेंट फ़ोन चार्ज है, बैटरी चार्ज है, और ये प्रॉपर अभी तो ऑफ नहीं हो रहा है, पर ये मैसेज आप देख सकते हैं friend, battery temperature high to low, your device will be shut down चार सेकेंड। तो एक मैसेज आता है, इसका हम सोल्यूशन हंड्रेड परसेंट करने वाले हैं। तो ये देखिए फ़ोन हमारा प्रॉपरली तरीके से बंद हो चुका है। अब हम इसका प्रॉपरली तरीके से सोल्यूशन देखेंगे। तो फ्रेंड्स, आप जैसा कि आपने देखा सारी चीज़ें प्रॉब्लम्स को यहाँ पे आपने देख ही लिया है। तो चलिए इसको स्टेप बाय स्टेप हम यहाँ पे सारी चीज़ों को, प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते हैं। तो हर एक प्रॉब्लम को हम यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे, जो कि ये वही सेट है यहाँ पे जो लो टेम्परेचर का आ रहा था, विद प्रैक्टिकली आपको यहाँ पे करके हम दिखाने वाले हैं फ्रेंड। तो इसको आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, तब आपको जाके प्रॉपर समझ में आने वाला है। तो फ्रेंड, मैं आपको बता दूं, सबसे पहला जो इसका सोल्यूशन है, सबसे पहले आपको इसकी बैटरी को चेंज करना है। सबसे पहले आपको इस बैटरी को चेंज करना है और फिर देखना है कि हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। अगर सबसे पहले फ्रेंड, अगर आपके पास ये फ़ोन आता है, ये Redmi five A का फ़ोन ऐसा प्रॉब्लम में आता है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इस बैटरी को रिमूव करना है और दूसरी बैटरी डाल करके फिर से वापस चेक करना है। उसके बाद ज़्यादातर देखा गया है थर्टी परसेंट आपको बैटरी के फॉल्ट के कारण भी हमारा ये प्रॉब्लम आता है फ्रेंड। उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड, अगर आपने बैटरी चेंज कर दिया फिर भी सेम प्रॉब्लम है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आईसी है, एक आईसी है और ये आईसी आप इसको इजीली तरीके से यहाँ से भी एक सोल्यूशन है जो कि मैं यहाँ पे प्रॉपर आपको करके दिखाऊंगा फ्रेंड। सारा चीज़ मैं आपको एक बोर्ड और है, सारी चीज़ मैं यहाँ पे step by step with practical आपको यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड उसके बाद जो आपने हमने बताया यहाँ पे जो इसकी आईसी है, आईसी को हमने यहाँ पे एक बोर्ड को और रखा हुआ है, फाइव ए का ही बोर्ड है यहाँ पे मैंने। तो सोल्यूशन जो सेकेंड है फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, सेकंड जो इसका सोल्यूशन है, मैं यहाँ पे दो तीन फ़ोनों को यहाँ पे करके रखा हुआ है। तो आप देखेंगे जो यहाँ पे आईसी था, जो हमने आपको यहाँ पे आईसी दिखाया था, यहाँ पे ये वाली जो आईसी है फ्रेंड मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये वाली जो आईसी है इसको हमने यहाँ पे रिमूव कर दिया। देखिए जी फ्रेंड यहाँ पे हमने आईसी को थोड़ा सा ये जूम आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे हमने आईसी को यहाँ पे रिमूव कर दिया है। और आप आईसी को इस तरीके से आप जंपर मार सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने इसको जंपर भी मार दिया है। आपको आईसी को निकाल के ये आईसी को देखिए, मैं यहाँ पे अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो दिखाई देने की कोशिश पूरी मैं करता हूँ फ्रेंड। अगर आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से दिखाई दे देता है तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इस आईसी को आप बाईपास कर सकते हैं फ्रेंड। आईसी को आप सिंपली तरीके से यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, ये आप आईसी को यहाँ पे जंपर कर सकते हैं। इस आईसी को बाईपास भी कर देंगे तो इस आईसी के कारण भी इस आईसी को आपको चेंज करना है। अगर चेंज करने से आ जाता है तो ठीक है फ्रेंड, अगर चेंज करने से नहीं आता है तो इस आईसी को फ्रेंड आप यहाँ पे सिंपली तरीके से बाईपास कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने यहाँ पे बाईपास कर दिया है आईसी को। तो इस आईसी को बाईपास कर देंगे तो सेकेंड ऑप्शन आपका यहाँ भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा फ्रेंड, ये देखिए आईसी को आप इजीली तरीके से यहाँ पे ऐसा बाईपास कर सकते हैं। दो फर्स्ट और सेकंड पिन को शॉर्ट करिए और नीचे से फर्स्ट और सेकंड पिन को शॉर्ट करिए, तो यहाँ पे जो आपका ये प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाता है। अगर आईसी को आप रिप्लेस करिए, अगर वो प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो नहीं होता है तो आप आईसी को बेसिकली बाईपास कर सकते हैं फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से। यहाँ पे हमने सारा चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप इसीलिए करके यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है फ्रेंड, क्योंकि अगर आप यहाँ पे बेसिकली सारी चीज़ को फॉलो करेंगे तो स्टेप बाय स्टेप को फॉलो करेंगे तो बेसिकली आप यहाँ पे फ़ोन को ये प्रॉब्लम जो है आप रिपेयर कर पाएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्रेंड्स ना भूलें। तो ये आप देख सकते हैं ये प्रॉब्लम तो हमारा सेकंड सोल्यूशन हमने बता दिया है। आप इस आईसी को चेंज करिए या फिर इस तरीके का आप बाईपास कर दीजिए। मैं स्टेप बाय स्टेप इसीलिए बता रहा हूँ फ्रेंड क्योंकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। चलिए अब मेन आते हैं थर्ड प्रॉब्लम, जो कि आप जानते भी हैं या नहीं भी जानते हैं, तो मैं इसीलिए स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ फ्रेंड। तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम है फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, आपको जो ये रजिस्टर दिखाई दे रहे हैं, मैं यहाँ पे एक रजिस्टर को टच कर रहा हूँ, आप उस रजिस्टर को फाइंड करिएगा। इस रजिस्टर, ये जो पहला वाला रजिस्टर दिखाई दे रहा है, ये वाला रजिस्टर को आपको रिमूव कर देना है फ्रेंड। ये जो पहला वाला रजिस्टर है आपको रिमूव कर देना है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आईसी है। सेकंड सोल्यूशन था आईसी को निकालिए या रिप्लेस करिए या फर्स्ट पिन और सेकंड पिन को शॉर्ट कर दीजिए, तो इस आईसी को हम बाईपास कर सकते हैं। इसके बाद ये जो फर्स्ट रजिस्टर है इसको हमें रिमूव कर देना है फ्रेंड। तो हम इस आईसी को रिमूव कर देते हैं, क्योंकि कैमरे को मैंने ही पकड़ा हुआ है फ्रेंड, तो थोड़ा सा मैं आईसी को रिमूव कर देता हूँ। तो इस आईसी को हम रिमूव कर देते हैं। तो इस आईसी को हमने देखिए फ्रेंड यहाँ पे रिमूव कर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा जूम करेंगे तो हमने फर्स्ट वाले रजिस्टर को हमने यहाँ पे रिमूव कर दिया है फ्रेंड। ये देखिए हमने फर्स्ट वाले रजिस्टर को, जो रजिस्टर था यहाँ से हमने रिमूव कर दिया है। उसके बाद अब देखते हैं फ्रेंड हमारा ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व होता है कि नहीं। तो चलिए अब यहाँ पे हमने तीन सोल्यूशन बताए। अगर आपको अच्छा लग रहा होगा वीडियो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब बिल्कुल भी करना ना भूलें। तो हम इस रजिस्टर को हटा देते हैं फ्रेंड और फ़ोन को फिर हम चालू करके देखते हैं कि हमारा ये फ़ोन प्रॉब्लम जो था वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ कि नहीं। तो फटाक से हम फ़ोन को ऑन करते हैं। तो चलिए फ्रेंड फ़ोन हमारा ऑन हो रहा है। अब फ़ोन को देखते हैं कि हमारा ये जो प्रॉब्लम था सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है फ्रेंड। तो चलिए फ़ोन हमारा ऑन हो रहा है। बेसिकली जो हमारा प्रॉब्लम था फ्रेंड, मैं इसको फिर से लास्ट में हाईलाइट कर दूंगा कि हमने इसको क्या क्या आप कर सकते हैं, अगर ये प्रॉब्लम आया तो आप क्या क्या कर सकते हैं, सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको करके दिखा रहा हूँ फ्रेंड। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ फ्रेंड ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें आप। तो चलिए देखते हैं बेसिकली यहाँ पे हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होता है कि नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे हम टच को हटाते हैं, कुछ देर के बाद वो हमारा जो प्रॉब्लम था वो वहाँ पे आ रहा था। तो देखते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं, तो वेट करते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा फ्रेंड। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो I hope ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होगी आपके टेक्निकल लाइन में। और ये वही फ़ोन है जैसा कि हम जिस पे वर्क कर रहे थे, सारा प्रैक्टिकल आपको यहाँ पे करके हमने दिखाया हुआ है फ्रेंड। ये वही फ़ोन है जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा ब्लर आ रहा है। मैंने यहाँ पे जो आपको स्टेप बाय स्टेप जो सोल्यूशन बताए थे आप देख रहे थे, ये लो टेम्परेचर में बंद नहीं हो रहा है फ्रेंड। अब देखिए ये वही फ़ोन है और ये लो टेम्परेचर में बंद नहीं हो रहा है। तो ये वही फ़ोन है, मैं आपके सामने लाइव प्रैक्टिकल करके यहाँ पे बताया हुआ है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको लाइव करके ही बताया है फ्रेंड। तो I hope ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये हमारा जॉब डन हो चुका है। ये देखिए अभी तक दस परसेंट से ऊपर ये नहीं जा रहा है, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं हो रहा है फ्रेंड। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा hundred and ten percent solution हो चुका है। तो मैं फटाक से इसको देख लिए, अभी भी वेट कर लेते हैं, क्या पता फिर से हो जाए फेक वीडियो। मैं अपने चैनल में कोई भी फेक वीडियो नहीं डालता हूँ फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड, और हमने यहाँ पे सारा चीज़ कर दिया था। आपको पहला सोल्यूशन बैटरी चेंज करना है, दूसरा सोल्यूशन आप इस तरीके से बाईपास कर सकते हैं जैसा कि हमने यहाँ पे आपको दिखाया हुआ था।
ये इस तरीके से आप आईसी को बाईपास कर सकते हैं। जैसा कि हमने यहाँ पे ये इसके माध्यम से जूम, थोड़ा सा जूमिंग का प्रॉब्लम जा रहा है, तो आप यहाँ से इस माध्यम से ये देखिए, आप आईसी को फ्रेंड इस आईसी को आप ऐसा जंपर कर सकते हैं। सेकंड सोल्यूशन हमने बताया था। थर्ड सोल्यूशन देखिए, इसमें रजिस्टर लगा हुआ है, जस्ट आईसी के ऊपर जो रजिस्टर है लगा हुआ है। हमने यहाँ पे इसका सोल्यूशन क्या किया फ्रेंड कि यहाँ पे जो रजिस्टर था हमने वहाँ पे इसको रिमूव कर दिया। आपको मैं थोड़ा जूम करके और दिखाई देता हूँ फाइनली, क्योंकि हमारा वीडियो कंप्लीट हो चुका है। तो हम यहाँ पे इसको देखिए, यहाँ पे जो रजिस्टर था फ्रेंड, यहाँ पे हमने इसको रिमूव कर दिया है। यहाँ पे जो रजिस्टर था उसको हमने रिमूव कर दिया है और हमारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुका है। तो I hope अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। देखिए अभी तक फ़ोन हमारा बंद नहीं हुआ है। जैसा हमारा जो प्रॉब्लम था फ़ोन में live practical हमने करके दिखाया।
Peter Pan, that's what they call me.
अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें।
I promise that you'll never be lonely.
Thank you so much. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।